और अब हम शुरुआत करते हैं, आज बात करेंगे हम इतिहास की, बहुत पुराना इतिहास, बहुत पीछे जाना पड़ेगा इसके लिए हमें, उसके बाद ही समझपाएंगे कि गौमाता क्या है, पृतवी क्या है, सूर्य क्या है, पृतवी का उद्भव कैसे हुआ, सूर्य का उद्भव कैसे हुआ, ये सब जानेंगे तभी हमें जानने को मिलेगा कि हम कौन है और गौमाता हस्तित्व में कहां से आई इसके लिए गायों से प्राप्त द्रव्यों को भी समझना पड़ेगा सारी चीज़े पता चलेंगी द्रव्य क्या है इनके उपयों क्या है प्रित्वी और इसकी पत्ति कैसे हुई सब चीज़े समझेंगे विस्तार में समझेंगे तो थोड़ा सा आप लोगों को सही हम रतना पड़ेगा दीरे-दीरे समझ में आएगा विश्याइट बात करते हैं सबसे पहले सौर्य मंडल की इसमें भी सबसे पहले आकाश की हम बात करें जो अनन्थ है इसमें तारे या हम समझा है लेकिन जहांपर हमारे ब्रेण की पावर खत्म हो जाती है बस वही हमें लगता है कि हम गिन नहीं सकते यही तक है और जो आज के साइंटिस्ट है उनका यही हाल है जब उनके ब्रेन के पावर से चीज़े बाहर निकल जाती है तो वो कह देते हैं कि अंगिन है लेकिन सब कुछ गिना जासकता है और सब कुछ एक लिमिट में है कुछ बीध नहीं है लेकिन होता ही है कि हमारी सामर्थी से तो मस्तिष्क की क्षंता से अगर कुछ चीजे ज़ादा हो जाती है तो आज के तधा कतित वैग्ञाने उसको कह देते हैं कि इनफाइनाइट है ऐसा ही कुछ होता है जब वह अगर हम ऐलोपथि की बात करें तो वहाँ भी ऐसा ही होता है उनके मस्तिश के से जब चीज़े बाहर निकल जाती है तो कह देते हैं कि यह तो इनक्यॉरेबल डिजीज है जबकि होता क्या है वो किवल चार तत्वों पे काम करते हैं अगर बात की जाए आकाश तत्व की अगर आकाश तत्वी से संबंदित कोई रोग है किसी को तो वो कह देंगे कि इनक्यॉरेबल डिजीज है क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है उनका मस्तिश उसको सोच ही नहीं पाता किवल चार चीज़ों की पढ़ाई पढ़ते हैं वो लोग और उसकी उपर यह अनुसंधान कर कि उन्होंने अलोपैथी बनाई है उसको पूरा डिजाइन किया है तो यह बात थी कि जब मस्तिश के क्षंता से कुछ चीज अधिक हो जाए आकाश में अनंत स्तारे हैं और वो अपने धूरी पर घूंकर चक्कर लगा रहे हैं चक्कर लगाना क्या होता है अर्थात गती अगरम बात करें तो सब में गती है और अंग्रेजी का शब्ड वटाइम तो वैलो सेटी है और वेग है इसलिए अस्तित्व है सब कुछ घूम रहा है कि सब कुछ किसी के चक्कर लगा रहा है इसलिए हमारा स्थित्व भी है अगर यह वेग रुख गया तो सब कुछ खतम ह जाएगा सब कुछ अस्थित्व खतन इसलिए बहुत महत्वपोन है प्रित्वी सूरे के चारो और घूंती है चक्र लगाती है सूरे भी किसी के चारो और घूंता है चक्र लगाता है और सूरे के चारो और जो चक्र लगाता है उसके उसके भी चारो और कोई ना कोई चक्र ल चक्र के कारण ही दो तारे आकाश में टक्राई यह एक घटना-घटितू hopes इसा आया जब महा विस्वोड के स्थित्योट बनने रहते हैं रहते हैं Weli महा विश्वूर्ट हुआ ये महा विश्वूर्ट कब हुआ एक enfants सूर्अ सुर में एक तारा है है जब सूर एक दूसरे तारे गे में टकराया और वो तारा सूरे से भी बहुत बढ़ा था शक्तिशाली था तो जब सूरे से वो तारा टकराया दोनों के जो है उन्होंने ओवरलैड किया एक दूसरे को उसके कारण क्या हुआ महाविस्वोड की स्थिति उत्पन हुई अगर चित्र के माध्यम से मैं इसको समझा पाती तो आप और अच्छी से समझ पाते यह जो महाविस्वोड है यह दो बार हो सकता है लेकिन इन दो बारों में भ अपनी धूरी पर भूंते हुए दूसरे किसी तारे से जो कि उससे भी बड़ा था उससे टकराया फिर सूरे की बहुत सारे टुकड़े हो गए तो जो सूरे की गती थी उसकी गती उसके टुकड़ों में भी आ गई जितनी गती सूरे के अंदर थी उतनी उसके टुकड़ों में भी समाहित हो गई जो सबसे बड़ा तुकड़ा था उसको हमने कहा सूर्य जिसे आज हम देख पाते हैं ऐसे कुल 12 टुकड़े हुए लेकिन कुछ टुकड़े विलुक्त हो गए और अभी भी अगर हम बात करें तो अभी कुल 9 टुकड़े बचे हुए हैं सूर्य के लेकि साथ टुकड़े ऐसे हैं जिने हम देख सकते हैं और इन ही कहा जाता है प्लैनेट्स यानि कि ग्रह है तो यह जो विस्पोट हुआ इससे ग्रह उत्पन हुए और सूरे के ही सूरे के जो टुकड़े निकले उनसे ही बनी पृत्वी और पृत्वी के ही टुकड़े से बना चंद्रमा यानि सब कुछ सूरे के टुकड़े हैं और यह जो घटना घटित हुई आकाश में इसी को कहा गया महाविस्पोट प्रतिपल प्रतिक्षन आकाश में तारों का कॉलिजन होता ही रहता है यानि कि जो टकराव है ये लगाता ही होता ही रहता है तारे टकराने के बाद मंडल बनता है और फिर ये सब कुछ सिमट जाता है एक दिन और फिर से तारे बन जाते है यानि कि एक दिन ये जो बिखरेवे हैं आपको अलग-अलग दिखाई दे रहे हैं, एक दिन सब की उर्जाए एक साथ मिल जाएंगी और सब एक बड़े तारे के रूप में सिमर जाएंगी, अभी जो आपको बिखरेवे दिखाई दे रहे हैं प्रित्वी के सभी टुकडे प्रित्वी के चक्कर लगा रहे हैं और जो प्रित्वी के चारों चकर लगा रहे हैं उनके भी जो टुकडे हैं वो उनके चकर लगा रहे हैं बड़े टुकडों के साथ में कुछ सूक्षम टुकड़े भी निकले जब महाविस फोर्ट हुआ तो जो बड़े टुकड़े थे कुछ बहुती सूक्षम टुकड़े थे वो भी निकले ये इतने सूक्षम थे कि इनकों आँखों से नहीं देखा जा सकता और ये एक तरम की त जो पिंड होता है अर्थात मास, ये भी टकराहट से ही उत्पन्द हुआ, सूर्य टकराने के बाद में जो उर्जा निकली वो अद्रिश्य है, देखी नहीं जा सकते, तो यहां पर गणित का एक सिध्धान्त काम करता है, वो सिध्धान्त क्या है, कि पिंड और उर्जा को वेग बनेगा, उसको गती मिलेगी, तो जो चक्कर लगा रहे हैं, ये इसी लिए लगा रहे हैं, क्योंकि ये द्रव्वे हैं, पिंड हैं, इनको मिली है उर्जा, और उर्जा की वज़ा से ही ये किसी ना किसी के चारोर चकर लगातार लगा रहे हैं, अब जितनी भी सूर् उतने के कारण उर्जा निकली, वो फोर्स के बराबर थी, यानि उर्जा निकली और जो वेग उत्पन हुआ, वो बराबर था, लेकिन उनके सब के द्रव्यमान अलग थे, जो मास की अगर हम बात करें, वो अलग थे, जैसे मंगल का कुछ अलग मास है, कुछ अलग द्रव्यम पुरे सौरे मंदल के मध्य में सूरे है पुरे जो हमारा सौरे मंदल है उसके मध्य में क्या है सूरे है जो उर्जा निकली, वो भी उस पोर्स के कारण काफी दूर तक निकल गई, जब टुकड़े टूटे सूरे के, तो सूरे की जहां तक उर्जा गई, उसका जहां तक गुरुट वाकर्शन था, बहां तक वो टुकड़े बिखरकर स्थिर हो गई, स्थित हो गई, स्थित हो गई सबी ग्रहों और उप ग्रहों की जो उवजा है उसका जो ओरिजिन है वो सूरे है अब एक दिन क्या होगा कि सूरे फिर से सबको अपने आप में समाहित करके एक हो जाएगा तारू का तूटना और समाहित होना ये लगातार ब्रह्मान के अंदर चलता रहता है एसे ही बात होती है जो ये घटना घटी diff fright ौी समेडि वाली उससे जतने ग्रह उत्पण्द वह वो सब उसकी फैमिली है इसे ही कहा जाता है सव्पामिली तो पृत्वी और सूरे और जितने भी ग्रह हैं इनकी दूरी siitä सूरे से लगातार घटी चली जा रही है लेकिन ये इतनी एक मिनट प्रित्वी और सूर्य इनके साथ बाकी जो ग्रहा है इनके जो दूरी है वो सूर्य से लगातार घट्री चली जा रही है और सभी ग्रह सूर्य की तरफ वापस से आकर्शित हो रहा है यानि कि वो समाहित होने की दिशा में जा रहा है लेकिन ये इतनी तेजी से नहीं हो रहा कोई 20 से 25 सालों में प्रित्वी जो है वो सूर्य से 1 या 1.5 cm की निकट आ रही है इतना धीमिगती से ये प्रोसेस चल रहा और जिस जिस प्लानेट पर सूर्य की उर्जा मिली वो वापस उसी में मिल जाएगी जैसे प्रित्वी को मिली मंगल ग्रह को मिली गुरू को मिली ये जो सारी उर्जाएं हैं वापस से सूर्य के अंदर ही समाहित हो जाएंगे लेकिन इसके लिए क्या होगा समाहित होने के लिए क्या करना होगा उर्जा जितनी भी है उनको सूरे में मिलने के लिए एक वेग तयार करना होगा एक फोर्स लगाना पड़ेगा और तभी जाकर वो सूरे में मिल पाएंगी यह जहां है वहां की बस्तों को लेकर ही शरीर धारन करेंगी सबसे पहले जो शरीर धारन हुआ ये घ्याद नहीं है कि सबसे पहले शरीर कौन से घ्रहपर धारण हुआ लेकिन अगर गुरू-ग्रह के बात की जाए तो गुरू-ग्रह में जितनी भी ऊर जा थी तो वहां की चीजों को लेकर शरीर धारण किया जैसे हम प्रिथवी की बात करें तो प्रित्वी में कौन से तत्व होते हैं जल, आकाश, बायू, भूमी, अगनी ये जो तत्व हैं इन से मिलकर शरीर का निर्माण होता है ऐसे ही गुरु ग्रह पर जितने भी तत्व थे वहां के तत्वों से मिलकर शरीर का निर्माण होता है उस शरीर से क्या होता है उर्जा का विले हो जाता है इसी उर्जा को हम कहते हैं आत्मा एक बार फिर से रिपीट कर देते हूं कि गुरु ग्रह में जितनी भी उर्जा थी वहां की चीजों को लेकर वहां के तत्मों को लेकर शरीर को धारण किया उस उर्जा ने उस शरीर को उर्जा से क्या मिला बल मिला फिर स लेकिन उर्जा लेने के लिए उसे एक शरीर की आवशक्ता होती है, तो शरीर क्या करता है, शरीर करता है कर्म, और इससे क्या होता है, जो आत्मा है, जो हमारी सोल है, उसको बल मिलता है, और फिर सूरे में विले हो जाती है हमारी आत्मा, सूरे से जो भी एनर्जी निकली, व अलग-अलग ग्रहों पर है, लेकिन उसको एक शरीर की आवाज चकता है, तो सबसे पहले ये काम कहा हुआ, कौन से ग्रहा पर हुआ, इसका पता नहीं है, लेकिन गुरु ग्रहा पर हुआ, इसका पता है, गुरु ग्रहा के बाद में ये काम हुआ, पृत्वे पर, नहीं, यानि की आत्मा तो आत्मा जब शरीर को धारण करती है उसे ही कहा जाता है जन्म और जब शरीर छोड़ देती है उसे कहा जाता है मृत्यू लेकिन जन्म से लेकर मृत्यू तक जो कारे होता रहता है उसे कहता है कर्म तो जब आत्मा शरीर छोड़ती है तब वो फुल चार्ज रहती है तो गुरु पर जितने भी सोल थे जितने भी आत्माई थी सबने शरीर को धारन किया कर्म किया उसके बाद में क्या हुआ कि वो सूरे में विले हो गए लेकिन सारी आत्माई सफल नहीं हुई सारी आत्माउं को वो उर्जा नहीं मिले जितनी मिलनी चाहिए थी दुबारा से शरीर को धारण करना पड़ा, शरीर को क्यों धारण करना पड़ा दुबारा, क्योंकि उन्हें उर्जा चाहिए थी और सूरे में विले होना था, इसलिए, तो ऐसा ही concept आता है, 84 लाख योनियों को लेकर, ये योनि होती क्या है, ये होती है, टाइप अफ बॉड तो दूसरी बार दूसरा शरीर धारण करना पड़ा, उसमें भी असा फलता मिली, फिर तीसरी बार, ऐसा करते-करते लगातार 84 लाख योनियों में आत्मा भटकती रहती है, उनको उतना शरीर धारण करना पड़ता है, तो इस प्रकार से कुल 84 लाख प्रकार के शरीर बन सक तो फिर भटकती हुई जो आत्मा थी भटकती हुई जो उर्जा थी उसने क्या किया निकट ग्रहा पर अपना बसीरा जमा लिया यानि कि दूसरे ग्रहा पर चली गई मंगल ग्रहा पर गुरू के निकटस ग्रहा पर तो वहां पर जब उसने उर्जा डवलप की उस आत्मा ने तो क्या हुआ मंगल घ्रा तक पहुँचे फिर वहाँ पर जो जितने भी सोल्स से जितने भी आगमे थी मंगल घ्रा पर जाने के बाद उन्होंने यह चीज़े की यानि कि वहाँ के तत्मों से लेकर शरीर बनाया शरीर में प्रवेश करते चले इससे हम क्या समझते हैं कि जो आत्मा है वो शिफ्ट हो सकते हैं लेकिन शरीर कभी भी शिफ्ट नहीं होता है शरीर बहुत में खतम हो जाता है जिस ग्राफ के तत्मों से वह ही वापस लोटना होता है तो ये गुरू से निकले वे जितने सोल उस थे वो गुरू के गुरुत्वी में ही रहेंगे मंगल पर भी ऐसा ही हुआ मंगल पर जो बॉड़ी फॉर्मेशन थी जब इसकी पावर खतम हो गई तो मंगल का पड़ोसी ग्रह जो है प्रिथवी इस पर सारी आत्मा चली गई सारी उर्जा प्रिथवी पर चली गई तो गुरू से मंगल और फिर मंगल से प्रिथवी पर आये हैं हम लोग जो भी हम उन्हीं शरीय धारन किया हुआ है हम सब वैसे तो आत्मा ही है हम सूरे में विल्य होने के लिए कर्म कर रहे हैं जो हमारा काम है क करना किसली कर रहा है सूरे में विल विले होने के लिए क्योंकि एक दिन ये जितने भी ग्रohnळändern質 बीड सब समाहित हो जाएंगी किसके अंदर सूरे के अंदर अब सबम कि चैसे मिलेगी जूरी है हमारा उसको काइसे मिलेगे आत्मा अपने आपको बलवान महसूस कब करेगी, जब उसे एनरजी मिलेगी, लेकिन कैसे, जब वो अच्छे कर्म करेगी, दो तरह के कर्म है, अच्छे कर्म और बुरे कर्म, यदि अच्छे कर्म करेंगे, तो उर्जा का ह्यास होने से बचेगा, यानि कि हमें उर्जा थो आत्मा को आत्मा को अत्मा को फ़िद में विफल हो जाएगी और इसी तरह से 84 लाक ओन्यों में वो चलता रहेङा और इसी को कहा जाता है मोक्ष प्राप्ती तर् Dell और जह मौक्ष प्रापती की बार्फ यह अंदर विश्वास नहीं है बल्कि सकते हैं कर्म की और जा से जब सूर्य परिपक्ष हो जाता है तब मोक्ष और जब रही सूरे को लगता है कि इस आत्मा ने इतनी उर्जा ग्रैन कर ली है जितनी मुझे आव ll एकता है तब आत्मा को मौक्ष रिसमें बहुत संते सूरे की दूरी होती है वही कहलात्य व्य सिंभत सुनते जब किसी की मृत्त्य हो जाती है ज्यादा तरह तभी सुनने में आता है वैतर्णी ये वैतर्णी क्या होती है प्रित्वी से प्रित्वी ग्रह से सूरे की जो दूरी है वो ही वैतर्णी कहलाती है एसे कौन से काम है जो हमारी soul को चार्ज करते हैं क्योंकि जब हमारी soul चार्ज होगी आत्मा को जब बल मिलेगा उर्जा मिलेगी तब ही वो मोक्ष की तरफ जाएगी ऐसे कौन से काम है discharge होने पर क्या होता है नया शरीधारन करना पड़ता है कर्म करने के लिए और कर्म क्यों करना पड़ता है ताकि उसको उर्जा मिल सके जो आत्मा है उसको उर्जा मिल सके और ऐसा क्यों करना पड़ता है यानि कि आत्मा को उर्जा की जरूरत क्यों होती है ताकि वो सूरे में बापस से विलह हो सके और सूरे में क्यों विल्य होना पड़ता है क्योंकि एक दिन फिर से सभी घ्रा सूरे में सिमर जाएंगे सभी उठ जाएं सूरे के अंदर समाहित हो जाएंगे तो ये पूरा प्रोसेस है और सबसे अंत में क्या होता है जो हमारा लक्षे है वो क्या होता है वो होता है मोक्ष, यानि कि सूरे में मिल जाना, तो जो body है, वो part of the earth है, यानि जो हमारा शरीर है, वो पृत्वी का हिस्सा है, वो यहीं रह जाएगा, लेकिन जो पृत्वी है, वो सूरे का हिस्सा है, उसे सूरे में जाना है, यानि जो हमारा शरीर है, ये पृत्वी में वि एक दूसरे से इस तरह से जूड़ा हुआ है, जो हमारा शरीर है, वो क्रित्वी के तत्व के से मिलकर बना हुँआ है, जो सभी लोग जानते ही हैं कौन-कौन से वो तत्व है, प्रित्वी जो है, वो डारेक्ट पार्ट psyche सूरे का हिस्सा है प्रित्वी, और जो हमारी body है उसकी जितने भी तत्व हैं वो भी सूरे के ही पाठ है कैसे क्योंकि जो उर्जन मिली है वो कहां से मिली है सूरे से मिली है जो प्रिथवी है वो कहां से निकली है उसका उद्भव कहां से हुआ सू्रे से तो यह जो शरीर है यह प्रिध्वी में मिलेगा लेकिन जो प्रिध्वी है वो सूरे में जाकर मिलेगी और इसे युगा जाता है मोक्श जो हमारी अत्मा है उसका विले होना है सूरे में तो कर्म क्या है कर्म एक क्रिया है एनरजी डवलप करने के लिए आत्मा को ऊठ्जा देने के लिए जो क्रिया की जाती है उसे ही कर्म कहा जाता है और पूरे ब्रह्मान में जहां कहीं भी हम देखें सब में गती है, velocity, कुछ भी रुखावा नहीं है, सब कुछ गती मान है, निरंतर गती मान है, लेकिन जब गती रुख जाएगी, उस वक्त क्या होगा, गती रुखने पर प्रले आती है, ये प्रले आती क्यों है, ये प्रले आती है, जब सब कुछ रुख जाता है, तो अब एक इसका example लेते हैं, जैसे माली जी हमने दो अम्रूद लिये, एक कमरे के अंदर एक कोने में हमने एक सड़ावा अम्रूद रखा और दूसरे कोने में ताजा अम्रूद रखा, कच्चा समझ लेजे, कच्चा अम्रूद रखा, अब आप उसको observe करो कुछ time तक, कुछ द पन्न हो जाएंगे, अभी कीड़े कहां से आए, ये कीड़े ही उर्जा है, जिन्होंने शरीर धारण कर लिया, उनको एक मार्ध्यम की आवश्यक्ता हुई, और वो मार्ध्यम बना सड़ावा अम्रूद, जहांपे body formation हुआ, तो आत्मा ने travel किया, यानि कि जो soul है, जो उर् अम्रूद खतम हो जाएगा, अम्रूद का कोई अस्तित्व नहीं रहेगा, केवल कीड़े होंगे, लेकिन जब वो कीड़े परिपक्व हो जाएंगे, फिर क्या करेंगे, नया शरीर तलाशेंगे, वो सकता है कि शायद वो पास रखे, अम्रूद में प्रवेश कर जाएंग रखा है, वो कीड़े वहाँ चले जाएंगे, और फिर वो ही प्रक्रिया दोहराएंगे, जो उन्होंने पहले वाले अम्रूद के साथ में की थे, तो यही सारा प्रोसेस है, जो ब्रह्मान में लगाता हो रहा है, हमारे शरीर के कुल आठ हिस्से बताए गए हैं, वैसे नौ हिस्से हैं, लेकिन जिनका जिक्र अश्टांग रिद्यम में मिलता है, वो केवल आठ है, जो नवा है, जिसके बारे में चर्चा नहीं की गई, वो है हमारी आत्मा, अब यह क्या है, जो नौ हिस्से हैं, वो क्या है, एक हिस्सा तो आत्मा है, बाकी के आठ हिस्से क्या है, जो एक हिस्सा है वो पृत्वी से connected है और बागी के जो आठ हिस्से है वो सूरे से connected है तो जो एक हिस्सा अर्ज से connected है वो क्या है वो है हमारा शरीर और बागी के जो आठ है जो सूरे से connected है वो क्या है वो सूरे से निकली वे ही उर्जा है नवे भाग के बारे में चलत ने बता क्थ्वी 8 सब्सक्राइब यानि कि जो पृत्वी है उसके आठ हिस्से है आठ तत्वों से मिलकर बनी है भूमी जल अगनी वायू आकाश ये तो पांच है जिनका हम जिक्र सुनते ही रहते हैं लेकिन इन पांच के अलावा भी तीन कुछ है वो तीन क्या है उर्जाएं है कौन-कौन सी उर्जा शेव उर और ब्रहमा उर्जा तो ऐसे करके यह आठ तत्वों हैं यह हमें सूरे से ही प्राप्त हुए है और जो नवा तत्व है वो है हमारी आत्मा जिसके बारे में चरफ मिसार में नहीं बताया हमारा शेयर भी इनी तत्वों के साथ मिलकर बनाएं जादा तर हम सुनते हैं कि आपको अस्टांग रिद्यम में आसानी से मिल जाएगा अब इसमें भी मैंने पहले जैसे बताए कि अलोपैथी ने केवल चार को ही समझा है जबकि दरसल कुल नौ तत्व हैं लेकिन अलोपैथी किस पर काम करती है केवल भूमी जल अगनी और वायू इनके बाहर कुछ में ज समग रहें कोई भी रोफो क्योरेबल होता यानि कि हर बीमारी का इलाज है वो भी शर्तिया जब जब भी इन आठ तत्वों में अन बैलैंसिंग होती है यह तत्वों का संतुलन अगर बिगड़ता है तो ही बीबारी कहलाती है तो ही बीमारी होती है लेकिन एलोपैथी वाल तो जो बाग भट जी ने बताया है कि चिकितसा विज्ञान जो है एक बहुत ही सरल विज्ञान है बहुत आसानी से समझे जा सकने वाला विज्ञान है क्यों कि केवल दो ही चीज हमें सीखनी है अगर ये विज्ञान के बारे में जानना है तो केवल दो ही चीजे समझनी है पह हमेशा निरोगी रहेंगे और इसके लिए क्या करना है कि अगर किसी व्यक्ति को अपने शरीर की प्रकृति के बारे में पता है, अपने अंग, उप अंग, भोजन की तासीर के बारे में पता है, ये सब जिसे पता है, वो है master of his or her body, यानि कि उसने अपनी शरीर पर विजय प् ये आटू